किसानों का मुद्दा और किसानों का जो संघर्ष है वो बिल्कुल जायज है शुरू से हम पूरी तरह से मेरी सरकार और हमारी पार्टी किसानों के संघर्ष में साथ रहे हैं आपको याद होगा कि शुरू शुरू में जब किसान बॉर्डर पे आए थे तो गेंद्र सरकार ने दिल्ली पुलिस ने हमसे दिल्ली के नौ स्टेडियम जेल बनाने के लिए उन्होंने पर्मिशन मांगी थी उस टाइम मेरे उपर बहुत दबाव डाला गया चारों तरफ से कई फोन आये खूब दबाव बनाया गया कि किसी तरह से हम पर्मिशन दे दें उनका पूरा प्लान था कि किसानों को दिल्ली आने देंगे और फिर उनको वहां से पकड़के उनको च्टेडियम में डाल देंगे और पड़े रहेंगे लेकिन हम लोगों ने उनकी बात नहीं सुनी उनको पर्मिशन नहीं दी और मैं समझता हूं इससे आंदोलन को मदद मिली उसके बाद से लगातार हमारी पूरी सरकार हमारे MLA हमारे पार्टी के कारेकरता हमारे मंतरी गन मैं खुद हम लोग एक सेवादार की तरह किसानों की से पर नहीं आया मैं एक सेवादार के तौर पर आया हूं सेवा करने के लिए आया हूं किसानों की सेवा करने के लिए आया हूं किसान 24 घंटे मेहनत करके खून पसीना बहा के अन उगाता है हमारे लिए हमारी सेवा करता है आज किसान मुसीबत में है हम सब का पूरे देशवा तो आज ये मोटर वगेरा और पायपलाइन लगा के अंदर पानी ले जाएंगे उदर रहने की विवस्था देखी किचन भी देखी, एम्बूलेंस भी देखी, क्या जान कारी लिया आपने जब आपने आप से किसानों ने कहा कि इंतजाम से वो सैटिस्फाइड हैं, लेकिन मैं लगतार संपर्क में हूँ हमारे जर्नेल सेगिंग कल रात को यहीं सोई हैं उनके समर्थन में पूरी रात ही यहीं पे सोई हैं तो हमारे सारे वालेंटियर्ज, सारे कारेकरता, सारे ओफिसर्ज सेवा में लगे हुए हैं और मैं उमीद करता हूँ कि इसका जल्द से जल्द समाना है। कल कल बंड का समर्थनवी किया है क्या情 अमादमी पार्टी कल जो किसानों ने आठ ताहिप को भारतबंद का क्याँ मत्ति कब आजबरा क्राड़ करेंगेrim हुआ पूरे देश के लोगों से आपी们 करता हूं कि асब लोग इस बूझतike वह गलत अफ़वाइं पहले जा रहे हैं ये बिलकल गलत कर दो झाल झाल